हेलो फ्रेंड्स, welcome back. कैसे हो आप सब? तो आज का ब्लॉग यहीं से स्टार्ट कर रही हूँ। ये बच्चों के साथ हम शाम के टाइम पे घूमने निकले थे। आ, कहाँ गए थे वो सारी चीज़ें आगे आपको देखने को मिलेंगी, तो बने रहिए मेरे साथ। और बहुत सारी चीज़ें भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपने कमेंट में मुझसे पूछा था, तो अपने सवालों के जवाब सुनने के लिए भी बने रहिए मेरे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है मेरी मॉर्निंग रूटीन। यहाँ पे मैं bins ki sabji बना रही हूँ बच्चों के टिफ़िन के लिए। तो सबसे पहले ऑयल में मैंने गरम मसाले और प्याज डाल दिया है। अच्छी तरह से जब प्याज पक जाएंगे तो बीन्स मैंने काट लिए हैं बहुत ही पतले पतले से, क्योंकि मैंने बच्चों के टिफ़िन में ही ये देनी है तो बहुत ज़्यादा मैं नहीं बना रही हूँ। और बस बहुत ज़्यादा मैं इसमें भी मसाले और ये सब चीज़ें नहीं ऐड करूँगी। हल्दी, नमक, थोड़ा सा ये कसूरी मेथी, ये सब चीज़ें मैंने इसमें ऐड की हैं। और फिर ऐड कर दिया ये बीन्स। तो ऑयल में ही मैं इन्हें पका लूँगी, बहुत ही टेस्टी बनती है और बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है ये टिफ़िन में। और इसके बाद थोड़ा सा आपको मौसम भी दिखा देती हूँ, नहीं तो आप बोलोगे कि आजकल आपने मौसम दिखाना बंद ही कर दिया है। तो कुछ इस तरह से बारिश ही रहती है ज़्यादातर। और अब ये है मेरी lunch routine. लंच में मैं आज बना रही हूँ dum aloo. dum aloo बोल लीजिए या फिर आप आलू का मदरा बोल लीजिए, बात एक ही है। तो आलू मैंने यहाँ पे बॉईल करके रखे हुए हैं, बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं किए हैं, सिर्फ एक ही सीटी मैंने इनमें लगाई है। तो एक सीटी लगाने के बाद भी छिलके इनके इजीली निकल जा रहे हैं। और मैंने आलू थोड़ा बड़े-बड़े ही लिए थे। अगर आपके पास छोटे आलू हो ना तो उनको बस ऐसे ही गोल ही रहने दीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में भी और खाने में मुझे आलू बहुत पसंद है। तो जो बहुत ज़्यादा बड़े थे उनको मैंने थोड़ा काट लिया है और एक कांटे की हेल्प से मैंने इन्हें इस तरह से पिंच कर लिया है ताकि ऑयल मसाला इनके अंदर तक जा सके और ये अच्छी तरह से अंदर से पक सके। और इसके बाद फिर हमने ऑयल में इन्हें फ्राई कर लेना है। डीप फ्राई हमें इन्हें करना है, इसलिए ऑयल बहुत ज़्यादा ज़्यादा गर्म में नहीं डालना है। तो जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो, अब आलू हमारे हल्के ब्राउन कलर के हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे तरह से ये अंदर तक पक चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और तैयारी करेंगे इनको तड़का लगाने की, मतलब कि dum aloo बनाने की। तो अभी एक कढ़ाई में मैंने बहुत ज़्यादा गरम तेल नहीं लिया है, थोड़ा ही गरम है ये। और इसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं ये गरम मसाले, काली मिर्च पाउडर डाली है, सौंफ डाली है, जीरा डाला, हींग डालना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही तेज़ पत्ता, छोटी इलायची। तेज़ पत्ता मेरे पास यहाँ नहीं था इसलिए यहाँ पे नहीं डाला है मैंने, अदरवाइज़ हम डालते हैं इस रेसिपी में। और इसके बाद लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, सूखी लाल मिर्च भी मैंने डाली है, साथ ही एक कसूरी मेथी और ये गरम मसाला इसमें मैंने ऐड कर लिया है। थोड़ी इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे मदरा मसाला भी यूज़ किया है और साथ ही ये डाला है, ये देखिए आपको दिखा देती हूँ, ये अदरक का पाउडर है, तो ये भी बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। और इसके बाद फिर ये टमाटर प्यूरी मैंने इसमें ऐड की है। साथ ही मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स भी इसमें डाल दिए थे, इसी में मतलब मिक्सअप कर लिए थे, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट इससे आता है। और इसके बाद आप चाहें तो कोई और मसाला आपको अच्छा लगता है वो भी इसमें ऐडअप कर सकते हो, क्योंकि मसालों से ही टेस्ट इसमें आने वाला है। और अब हम इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। साथ ही अब मैंने इसमें ऐड की है दही। दही को लगातार चलाते हुए ही हम डालेंगे ताकि दही फटे ना। और बस अब आपकी ग्रेवी बनके रेडी है। तो जो हमने आलू फ्राई किए थे वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। और अभी आप देख सकते हो कि लाजवाब dum aloo बनके रेडी हो चुका है। और एंड में आप इसमें क्रीम भी ऐड कर सकते हो अगर आप बहुत ही अच्छी सी लुक इसको देना चाहते हो तो। अगर आपके पास नहीं है तो भी आप स्किप भी कर सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है। और बस अब मेरे dum aloo बनके रेडी हो चुके हैं। तो चावल के साथ हम खाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। चावल भी मैंने बॉईल कर लिए हैं। और बस अब मैं बना रही हूँ चपाती। इसी के साथ ही फिर मेरी lunch routine कंप्लीट हो जाती है। जब भी मैं इस तरह से जल्दी जल्दी मैं खाना बनाती हूँ, मतलब कि साथ में कैप्चर भी कर रही होती हूँ, तो मैक्सिमम क्या करती हूँ कि जो भी मसालों के डब्बे निकालती हूँ, कोई भी चीज़ वो सब ऐसे ही बिखरी हुई रह जाती है। फिर बाद में ही मैं इन सारी चीज़ों को समेटती हूँ, क्योंकि अभी कैमरा भी लगा होता है तो फटाफट से करना होता है। एक मैं यहाँ पे ध्यान देती हूँ, फिर दूसरा वहाँ पे ध्यान देती हूँ। आप बोलते हो ना कि कैसे करते हो, तो देखिए इतने जल्दी मतलब हाथ चलाने पड़ते हैं, चारों तरफ ध्यान रखना पड़ता है। और बस अब लंच मेरा तैयार है, आप भी कर लीजिए हमारे साथ लंच। चलो बताओ।
मम्मा जी आज चेयरमैन सर ने ना केक काटा और मैं हम ना आधा घंटे से बाहर बैठे और मेरे घुटनों में ही लग गई भीड़।
हाय गजब, इतना बड़ा गजब हो गया। और और कैसे कैसे सेलिब्रेट किया टीचर्स डे, क्या क्या किया आप लोगों ने, वो सारी बातें बता दो मुझे।
बड़ी दीदी ने ना बड़ी दीदी बनी हुई।
नहीं तो ऐसे नहीं, अच्छे से बताओ, फिर मैं यूनिफॉर्म बदलूंगी आपकी अभी।
मम्मा जी बड़ी दीदी बनी थी ना टीचर और बड़े बच्चे सारे बच्चे बने हुए थे और बड़ी दीदी ने ना मार दिया दीदी को।
हम्म। हम्म। किसको? बच्चों को? अच्छा, और तुम्हारी क्लास में?
हमको भी बाहर खिलाया नहीं, हमको केक खिलाया।
और ये मुंह में क्या डाला है?
तभी
किसने दी टॉफी?
मैम ने दी, सबको दी।
सबको दी टॉफियाँ, सारे स्कूल में बांटी।
हाँ, गाड़ी में थे सारे। नहीं, सब लोग गाड़ी में तब हम आ रहे थे अभी।
अच्छा गाड़ी में। और और मृदुल ने क्या किया?
सब जितने भी गाड़ी में बच्चे थे उन सबको दे
उन सबको दी। अच्छा अच्छा, मृदुल की क्लास में क्या हुआ?
क्लास में नहीं बाहर हुआ।
बाहर हुआ स्टेज पे।
हाँ।
अच्छा, और मृदुल की क्लास?
स्टेज में नहीं, तू स्टेज में हुआ, हमने देखा है।
हम्म।
मगर तो दिखाई नहीं दे रहा।
मृदुल की क्लास में क्या हुआ?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं हुआ।
और
पढ़ाई नहीं कराई तो एक्टिविटी हुई होगी कोई? अच्छा एक एक करके बोलो बैठ के। अच्छा एक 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 करके। अच्छा नंबर वाइज चलते हैं, पहले छोटों से चलते हैं ना, पहले मृदुल बोलो।
तो बच्चे अभी स्कूल से आ गए हैं और बच्चों की डिमांड है कि कहीं घूमने जाना है। साथ ही मुझे जाना था मार्केट, तो मार्केट के लिए मैं रेडी हो रही हूँ। मैं यहाँ पे ये हाफ वन वाला हेयर स्टाइल कर रही हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन जब आप इस वाले हेयर स्टाइल को करते हो ना तो बहुत ही, अगर आपके बाल पतले हैं तो बहुत ही मतलब छोटू सा ये बनता है। लेकिन इसको अगर आपको थोड़ा बड़ा सा दिखाना है ना तो पहले इसमें इस तरीके से आप रबड़ बैंड लगा लीजिए, मतलब जैसे पोनी करते हैं। फिर देखिए अभी कितना सुंदर ये बन के रेडी हुआ है। और अगर आपके आगे जो बेबी हेयर्स होते हैं उनको अगर आपको सेट करना है तो उसके लिए भी ये आप ब्रश की हेल्प से ब्रश के ऊपर थोड़ा सा ऑयल स्प्रे कर लीजिए और फिर बहुत ही ईजिली देखिए कितने अच्छे लगते हैं, सेट हो जाते हैं ईजिली। तो मार्केट में की बात बताऊँ ना तो मार्केट यहाँ की बहुत ही ज़्यादा महंगी है। यहाँ पे शॉपिंग करने अगर आ जाओ ना तो दिल नहीं करता शॉपिंग करने का। और साथ में आप पूछ रहे थे ना कि यहाँ पे आप हम लोग साड़ियाँ क्यों नहीं पहनते, तो हमारे यहाँ पे मैक्सिमम सूट्स ही सारी लेडीज़ पहनती हैं। अभी ये सारी लेडीज़ ना मीटिंग में जा रही हैं, कौन सी मीटिंग है वो सब तो मुझे पता नहीं, लेकिन आप सूट्स पे ध्यान दीजिए तो सारी मतलब इसी तरह से सूट्स ही पहनती हैं। और इसके बाद फिर बच्चों को घुमाने हम लेके आए हैं पपलोग। और ये भी आपने पूछा था मुझसे कि यहाँ पे सीवरेज का क्या सिस्टम है, तो ये सीवरेज वाला प्लांट ही मैं पपलोग का ये प्लांट है, ये आपको दिखा रही हूँ। तो ऐसा नहीं है यार, यहाँ पे भी सारी फैसिलिटीज़ होती हैं, लेकिन जो गांव-गांव में बहुत मतलब पीछे हैं घर, तो उनका ये रहता है कि वो अपने घर के पास ही गड्ढे बना देते हैं। लेकिन आपको शौचालय हर एक घर में मिलेंगे ही मिलेंगे। और sevrage line भी अलग-अलग चैम्बर बनाए गए होते हैं। जैसे मान लीजिए तीन चार घर हैं पहाड़ पे, दूर-दूर हैं, तो वो सारे कनेक्ट किए जाएंगे एक चैम्बर के साथ, और फिर इसी तरह से चैम्बर चैम्बर को कनेक्ट करके ये प्लांट में मतलब कि जोड़ दिया जाता है। तो I hope आपको समझ आ गया होगा। और इसके बाद बच्चों को मैं यहाँ खड के पास हम लेके आए हैं और ये जिद कर रहे थे कि हमें अमरूद खाना है, पेड़ यहाँ पे इन्हें दिखा। तो आजकल वैसे तो कच्चे हैं, लेकिन इन्होंने इतने शिद्दत से मांगा है कि भगवान ने इनकी सुन ली और देखिए एक अमरूद मुझे पक्का मिल गया। तो अमरूद एक है और ये दो खाने वाले हैं। और इसके बाद आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ कि सामान इधर से उधर कैसे ले जाया जाता है। जैसे अभी आप खड देख रहे हो तो जो कि आपने अभी घोड़ा देखा उस पे सामान को लाद के ऐसे ले जाया जाता है एक जगह से दूसरी जगह, जहाँ पे रोड की फैसिलिटी नहीं होती है। तो खड को कैसे क्रॉस करते हैं वो भी आपको देखने को मिलेगा, तो बने रहिए मेरे साथ। और अभी मैं बच्चों को यहाँ पे लेके जा रही हूँ, ये हमारे खेत के पास वाली ही पपलोग की खड है।
और ऐसा बोलते हैं कि खड्ड दिखाने से ना बच्चों के, बच्चों का मतलब पानी के प्रति डर नहीं रहता। तो बच्चों के साथ मैंने भी यहाँ पे खूब इंजॉय किया और अभी आपको दिखाती हूँ कि खड्ड यहाँ पे लोकल लोग कैसे क्रॉस करते हैं, मतलब एक जगह से दूसरे कैसे जाते हैं, क्योंकि अभी पानी का फ़्लो बहुत ज़्यादा तेज़ है और जब अचानक से बारिश होती है तो इससे भी ज़्यादा बहुत तेज़ फ़्लो हो जाता है। तो पतिदेव ने चेकआउट कर लिया कि कितनी कर गहरी है खड्ड और ये लेडीज़ देखिए आप, ये क्रॉस कर रहे हैं। तो इस तरीके से ये पत्थर मतलब पुल की तरह लगाए के रखे हुए हैं, इन्हीं पे चढ़ के ये क्रॉस करेंगे। लेकिन फिर भी डेंजर वाली जगह है, अगर थोड़ा सा भी पाँव फिसले तो गिर सकते हैं और अगर तैरना नहीं आता हो तो चले जाते हैं बह के साथ साथ ही। मैं तो बहुत डरती हूँ पानी से, ऊंचाई से, तो मैं इस तरह के रिस्क नहीं लेती हूँ। और पतिदेव का बहुत मन हो रहा था कि वो यहाँ पे नहाएं, क्योंकि बचपन में इन्होंने यहाँ पे खूब नहाए हैं। ये इनके बचपन वाला ही गांव है। तो बच्चों को फिर मैंने थोड़ी सी देर दिखाया और समझाया भी कि इस तरह से अकेले कभी भी पानी में नहीं आना चाहिए। ये सारी चीज़ें मतलब जब आई ही हैं तो नॉलेज से चीज़ें भी बतानी चाहिए बच्चों को, इससे उनकी नॉलेज पावर अच्छी रहती है। और इसके बाद फिर ये जो आप देख रहे हो ये है ड्राइविंग स्कूल यहाँ पे बनने वाला है, सेंटर की स्कीम है तो ये उसी का है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे ट्रायल जो पीछे जैसे मैंने अपने ब्लॉग में दिखाया था ना, वो यहीं पे होता है। ये देखिए ये ट्रैक बना हुआ है यहाँ पे, ट्रैक तो आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन ये जो लगे हुए हैं पोल्स, यहीं से है ट्रैक सारा। तो यहाँ पे भी बच्चों ने खूब इंजॉय किया है और I hope आपने भी वीडियो को इंजॉय किया होगा। तो आज मैंने अपनी तीनों रूटीन आपके साथ यहाँ पे शेयर की है, ब्रेकफास्ट भी लंच भी कर चुकी हूँ और आगे डिनर में आज मैंने क्या बनाया था वो चीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ। डिनर में आज मैंने सिंपल दाल और रोटी बनाई थी। तो कभी-कभी इस तरह से दाल रोटी खाना ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे, तो स्पेशली बताऊँ मुझे दाल के साथ चपाती बहुत अच्छी लगती है। तो सिंपल तरीके से ही दाल में भी मैं तड़का लगाऊंगी। जैसा कि आपने देखा सूखे मसाले, कड़ी पत्ता मैंने इसमें डाल दिया है और साथ ही ऐड किया है हींग, इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है दाल में। और अब डाल दिया है प्याज। प्याज ना डालें ना तो ऐसा लगता ही नहीं है कि कैसे मैं इसमें मसाले डालूँ, मतलब मुझे पर्सनली ऐसा फील होता है, इसलिए प्याज मैं हमेशा ही डालती हूँ। और इसके बाद डाल रही हूँ ये लाल मिर्च पाउडर डाल दिया, हल्दी और मसाले, नमक वगैरह सब ऐड कर दिया है। थोड़ी सी देर इसे भी पकने देंगे और फिर डाल देंगे इसमें दाल। टमाटर मुझे पसंद नहीं है दाल में डालना, इसलिए मैं नहीं ऐड करती हूँ। और बस अभी थोड़ी सी देर इसे पकने देंगे और अभी आप देख सकते हो कि दाल बन के रेडी हो चुकी है। चपाती के साथ ये बहुत ही अच्छी लगती है और अगर थोड़ा सा देसी घी ऊपर से डाल देते हो ना तब तो कोई जवाब ही नहीं है। तो I hope मुझ मेरी ये रेसिपीज़ आपको अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।